पीछे की जो दीवार है उसको थोड़ा ऐसे इग्नोर कर देना, क्योंकि अभी मैंने सही से सेटअप तैयार नहीं किया है। कर रहा हूँ धीरे धीरे चीज़ों को, मतलब टाइम लगता है होने में। खैर, Enola Holmes जो फर्स्ट मूवी 2020 के अंदर आई थी, जब इस मूवी को देखा था मुझे ठीक ठाक ये मूवी लगी थी। मुझे नहीं पता था कि इसका सेकंड पार्ट भी बन रहा है, तो इसकी सेकंड पार्ट को लेकर मेरे अंदर कोई एक्साइटमेंट भी नहीं थी, ना मुझे कोई इससे उम्मीदें भी थी कि हाँ सेकंड पार्ट आएगा। तो बस आ गया तो मैंने देख लिया। तो आज की इस वीडियो में Enola Holmes 2 की बात करने वाले हैं। मतलब नवंबर के अंदर ये मूवी आई थी Netflix के ऊपर। स्टोरी की अगर मैं बात करूं इस मूवी में तो Enola Holmes आप फर्स्ट मूवी में देखते हैं कि एक एनर्जेटिक लड़की जब बाहर निकलती है अपने घर से तो फिर उसके सामने क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं जो एडवेंचर फर्स्ट मूवी के अंदर हमें देखने को मिलते हैं, जहां से उसको थोड़ा फेम, उसका नाम होता है। तो सेकंड मूवी के अंदर वो अपनी एक डिटेक्टिव एजेंसी खोलती है, लेकिन कोई कस्टमर उसके पास या फिर कहेंगे क्लाइंट उसके पास नहीं आता है, तो भी सोचती है कि यार बंद ही कर देते हैं, कोई जब आ ही नहीं रहा। फिर एट लास्ट में जाके जब वो बंद कर रही होती है तो एक लड़की आती है, वो कहती है कि मेरी बहन जो है वो मिसिंग है, तो आप मेरी बहन को ढूंढ दीजिए। तो Enola Holmes इस केस को तुरंत हाथों हाथ ले लेती है और जब इसकी बहन को, मतलब ये जो एक मिसिंग लड़की है, इसको ढूंढने लगती है तो कुछ राज जो हैं खुलने स्टार्ट होते हैं। कुछ ऐसे राज होते हैं अगर वो बाहर आ गए तो एक क्रांति आ जाएगी। खैर उसे क्रांति कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए, हम्म, जब आप ये मूवी देखोगे तब आप समझ जाओगे। मैंने कोशिश की कि आप लोगों को बिना स्पॉइलर दिए ऊपरी ऊपरी तौर पर एक बार ये स्टोरी मैं बता दूं, मतलब इसमें मैंने कोई स्पॉइलर नहीं दिया जैसा मेरे ऊपर इल्जाम लगता है। अब Enola Holmes स्टार्टिंग में आप ये मूवी देखते हैं तो जैसे Sherlock होम्स है तो उसके नाम से जैसे जाना जा रहा था, तो एक लड़की अपना नाम करना चाह रही है तो उसके सामने क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। सेकंड मूवी के अंदर भी वही सब चीजें हमारे सामने दिखती हैं। Enola Holmes जब ये सेकंड केस लेती है, फिर कहें कि सेकंड मूवी के अंदर ये जब केस लेती है तो उसको लग जाता है कि यार ये सब चीजें मुझसे सोल्व नहीं होने वाली हैं। तो अब चर्चा कर लेते हैं कि मूवी के अंदर कितना कुछ अच्छा है और कितना कुछ बुरा है। देखो, अच्छे के अंदर जो सबसे पहले मैं बात करूंगा परफॉर्मेंस की बात करूंगा। Millie Bobby Brown जिनको हमने स्ट्रेंजर थिंग्स के अंदर देखा था, वहां पर उनकी जो परफॉर्मेंस हमने देखी थी, अब Enola Holmes के अंदर आप जैसे उनकी परफॉर्मेंस देखते हो एकदम अलग एनर्जेटिक परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलती है। एक ऐसी लड़की जो अभी अभी मतलब उसने डिटेक्टिव बनी है, उसके पास अनुभव की कमी है, तो वो कैसे केसेस को सोल्व करती है, माइंड उसका शार्प है, लेकिन ऑब्वियसली उसे गलतियां होती हैं, तो ये सब चीज़ों को बहुत बखूबी से निभाया गया है। साथ ही साथ एनोला का ऑडियंस से बात करना, उसके जो डायलॉग हैं या फिर कहेंगे थोड़ी बहुत जो Comedy है वो भी इस मूवी के अंदर डाली गई, वो बहुत ज़्यादा मुझे अच्छी लगी। तो ये थी इस मूवी में कुछ अच्छी चीज़ें जो मुझे पसंद आई। ज़्यादा कुछ अच्छी नहीं है ऑब्वियसली, इसके अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है वो बुरी हैं या फिर कहीं की नेगेटिव हैं या फिर पसंद नहीं आने वाली हैं। सबसे पहली चीज़ कि देखो, हम Sherlock होम्स का हमने नाम सुना हुआ है, हम सोचते हैं कि यार मूवी के अंदर हमें पजलिंग या पजलिंग सॉल्व, सॉल्विंग पजलिंग जो भी है, जो पजल है उनको सॉल्व करते हुए हमें देखें दिखने को मिलेगा, जो ऑडियंस को बहुत ज़्यादा हैरान करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Enola Holmes एकदम से बहुत बड़े बड़े केस सोल्व कर दे, लेकिन थोड़ा बहुत तो उसके अंदर पजलिंग होनी चाहिए ताकि हम भी दिमाग लगाएं यार इसके अंदर ये सब चीज़ें हो रही हैं, वो इसमें बहुत कम रखी गई हैं। मूवी का ज़्यादातर फोकस जो है वो यार यही प्यार मोहब्बत फ्लर्टिंग या इस टाइप में रखा गया है। भाई यहाँ पर हमें कोई सस्पेंस देखने को मिले, ऑब्वियसली होम्स, Sherlock होम्स है, Enola Holmes है, ये हम नाम जब सुन रहे हैं तो इससे ज़्यादा उम्मीदें हम करते हैं, वो इसमें नहीं हमें देखने को मिलते, जो बहुत ज़्यादा निराश करती है। खैर मैंने तो इससे ज़्यादा उम्मीदें रखी नहीं थी तो मैं इससे कम ही निराश हुआ हूँ। मूवी की जो स्टोरी है मैं एवरेज से भी कम कहूँगा। हाँ, परफॉर्मेंस अच्छी है। मैंने इस मूवी को Hindi डब में देखा है, ऑब्वियसली Netflix पर आप इसको इंग्लिश में या फिर जो भी लैंग्वेज अवेलेबल है आप उसमें देख सकते हैं। मुझे Hindi डबिंग काफ़ी अच्छी लगी। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा फोर आउट ऑफ टेन। आ, मुझे नहीं पता मैंने पिछली मूवी को कितना दिया था, लेकिन ये मूवी मुझे पिछली मूवी के अगर कंपैरिजन में बात करूं तो बहुत कम पसंद आई है। इसके अंदर यार वो कनेक्शन नहीं बन पाया करेक्टर से, या फिर कहूं कि यार जैसे हमें मूवी से उम्मीदें थी या जो एंडिंग थी वो हमारे अकॉर्डिंग या फिर इतना इंटरेस्टिंग नहीं मिलता हमें, जिससे मूवी हमें कम पसंद आती। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। आपको ये मूवी कैसी लगी, आपने अगर देख रखी है तो कमेंट सेक्शन ओपन है, बता सकते हैं। अगर नहीं देखी आपका मन है, आपने Enola Holmes फर्स्ट आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई थी तो आप इसकी सेकंड मूवी भी देख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।